कहावत है, अंटी में नहीं है ढेला और देखन चली है मेला। इजराइल जंग में कूदा, लेकिन इजराइल का विरोध करने के लिए पाकिस्तान क्यों कूद गया? जहां एक तरफ घमासान चल रहा है, इजराइल ने मिसाइलों की बारिश कर दी है, तो वहीं दूसरी तरफ ताइवान ने मांगी है मदद। क्या चीन को सबक सिखाने का समय आ गया है? जहां ताइवान ने मदद मांगी है तो उस पर अमेरिका ने क्या कहा है, जानेंगे क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। ये जो इलाका देख रहे हैं ना, मिडिल ईस्ट का ये इलाका, ये इलाका कभी भी शांत नहीं रहा। यहाँ वेस्ट बैंक को देख लीजिए, गाजा पट्टी को देख लीजिए या गोलन हाइट्स को देख लीजिए, इस इलाके में लड़ाई रही और ये लड़ाई करीब 100 साल से चल रही है। फिलिस्तीन अपने इलाके के लिए लड़ रहा है तो वहीं इजराइल अपने दावा को छोड़ने के लिए राजी नहीं है। और गाजा पट्टी जो इजराइल और इजिप्ट के बीच में है, यहाँ फिलहाल है हमास का कब्जा। हमास कौन है? तो ये है इजराइल विरोधियों का समूह। अब इस गाजा पट्टी को लेकर जहां लड़ाई चलती रहती है, गाजा पट्टी में जो हमास विद्रोही हैं वो लगातार इजराइल पर हमला करते हैं, पर अंतर्राष्ट्रीय मीडिया हमास के हमले को उस तरीके से पेश नहीं करती है जिस तरीके से पेश किया जाना चाहिए। अब जैसा कि हमने बताया, ये लड़ाई करीब 100 साल पहले से चल रही है। अभी जहां आप इजराइल देख रहे हैं ना, यहाँ कभी तुर्की का शासन हुआ करता था जिसे कहा जाता था ओटोमन साम्राज्य। 1914 में पहला विश्व युद्ध शुरू हुआ। तुर्की ने इस विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों के खिलाफ देशों का साथ दिया। मित्र राष्ट्र में कौन-कौन थे? ब्रिटेन था। लिहाजा तुर्की और ब्रिटेन आमने सामने आ गए। उस समय ब्रिटिश साम्राज्य बहुत बड़ा था, फला फूला था। नतीजा ये हुआ कि ब्रिटेन युद्ध जीत गया और ओटोमन साम्राज्य ब्रिटेन के कब्जे में आ गया। उसी समय यहूदी लोग एक अलग देश बनाने की बात करते थे और इसी चलते दुनिया भर से जो यहूदी थे वो फिलिस्तीन में आने लगे। इसमें ब्रिटेन ने दे दिया साथ। ब्रिटेन ने कहा ठीक है, तुम्हारा यहीं पर बनेगा यहूदियों का देश, और फिलिस्तीन में यहूदियों के देश बनने की तैयारी शुरू हो गई। लेकिन जब दूसरा विश्व युद्ध हुआ तो इस विश्व युद्ध में ब्रिटेन को काफी नुकसान पहुंचा और इधर यहूदी फिलिस्तीन में आते रहे आते रहे। अब यहाँ पर जब यहूदी बहुत सारे जमा होने लगे और ब्रिटेन एक रणनीति के तहत इन्हें बसा रहा था, तब इस पर दबाव बनने लगा। ये मामला यूएन में चला गया। यूएन में दबाव बनने लगा कि दोनों को अलग राष्ट्र दो। दोनों को अलग राष्ट्र देने के चक्कर में फिलिस्तीन के दो टुकड़े हो गए। एक बन गया अरब राज्य और दूसरा बन गया इजराइल। अरब देशों ने यूएन के इस फैसले को मानने से इनकार कर दिया। उनका कहना था कि आबादी के हिसाब से उन्हें कम जमीन मिली है। दरअसल बंटवारे के बाद फिलिस्तीन को जमीन का आधे से भी कम हिस्सा मिला, जबकि बंटवारे के पहले करीब 90% जमीन पर अरब लोगों का कब्जा था। अब जहां ये फैसला यूएन ने किया, वैसे ही इजराइल ने खुद को एक आज़ाद देश घोषित कर दिया और अमेरिका ने तुरंत इजराइल को मान्यता भी दे दी। अब इसके बाद जो छह दिनों का अरब देशों और इजराइल का युद्ध हुआ, उसे तो कोई भूल नहीं सकता है। तब से ये जो इलाका गाजा पट्टी का है, ये बन गया है झगड़े का घर और इस झगड़े के घर में इजराइल शक्तिशाली होता जा रहा है। पिछली बार जब इजराइल और फिलिस्तीन के बीच ये झगड़ा हुआ, तब फिलिस्तीन ने बहुत सारे रॉकेट दागे थे। एक साथ इतने रॉकेट दागे थे कि कोई न कोई रॉकेट तो गिरता ही इजराइल की जमीन पर, और गिरा भी, पर संख्या कम थी। नब्बे प्रतिशत हथियारों को आयरन डोम रोक दे रहा था, लेकिन फिर भी दस प्रतिशत किसी न किसी तरीके से गिर रहे थे। अब हमास ने एक नया तरीका अपनाया था, एक साथ हजार रॉकेट छोड़ दो, एक एक साथ सौ रॉकेट छोड़ दो। और जब इजराइल हमला करने लगता है तो फिर बात होने लगती है कि ये तो सिविलियन इलाका है, ये तो आम लोगों का इलाका है, यहाँ ऐसा क्यों हो रहा है। पर अब इजराइल ने एक बार फिर संघर्ष को छेड़ दिया है और तगड़ा वाला हमला करना शुरू कर दिया है। ये स्ट्राइक लगातार दो दिन से जारी है। पहले दिन तो ये लगा कि छोटी मोटी घटना है जो गाजा में अक्सर होती रहती है, लेकिन अब यहाँ पर लगातार हमले हुए जा रहे हैं और इसमें कहा जा रहा है कि करीब दस लोग मारे गए हैं, ये आधिकारिक आंकड़ा है, और सत्तर घायल हो गए हैं। पहले गाजा पट्टी ने इजराइल की तरफ दो घंटे में सौ रॉकेट दागे और उसके बाद इजराइल ने इस पर हमला करना शुरू कर दिया। इजराइल डिफेंस फोर्स उतरी और इन्होंने सीधे एयर स्ट्राइक करना शुरू कर दिया। इस एयर स्ट्राइक में करीब पंद्रह हमास के आतंकी मारे गए हैं। अब यहाँ पर बिलबिलाया कौन है? सबसे बड़ी बात यह है कि बिलबिलाने का हक यहाँ पर एक ही देश को है। वैसे इजराइल और फिलिस्तीन के बीच चल रहे इस जंग के बारे में, पर पाकिस्तान यहाँ बिलबिलाया है। पाकिस्तान का कहना है कि ये इजराइल बिल्कुल गलत कर रहा है, दुनिया भर की संस्थाओं को आना चाहिए, दुनिया चुप क्यों है, इस मामले में बोल क्यों नहीं रही है। खैर, पाकिस्तान को पहले अपनी स्थिति संभालनी चाहिए और अपने घर को देखना चाहिए। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ ताइवान और चीन की जो लड़ाई है वो धीरे-धीरे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और इसमें चीनी सेना युद्धाभ्यास करते करते काफी नजदीक पहुंच रही है। अब तो ये भी बातें हो रही हैं कि ताइवान के अंदर कई सारे चीनी ड्रोन घुस रहे हैं, जिसे मारकर गिरा रहा है ताइवान। हालांकि ताइवान का ये कहना है कि यही युद्धाभ्यास करते करते चीन अचानक से हमला कर देगा और इसको लेकर ताइवान अब पूरी दुनिया के सामने आया है। दरअसल ताइवान ने लोकतंत्र का हवाला देते हुए जो राष्ट्रपति हैं उनकी साई वेंग, उन्होंने दुनिया से मांगी है मदद। इस मदद के तहत ताइवान ने कहा है कि लोकतांत्रिक देशों को अब हमें मदद करना चाहिए, हम चीन के खिलाफ लड़ाई लड़ना चाहते हैं। अब स्थिति ये है कि जो बड़े-बड़े आप देश देख रहे हैं जो लोकतंत्र का पाठ पढ़ा रहे हैं, और दूसरी बड़ी बात यह है कि रूस यूक्रेन की लड़ाई में भी हमने देखा बहुत सारे देश, यूरोपीय देश, पश्चिमी देश सीधे कूद पड़े इस लड़ाई में। इन्होंने हथियारों से मदद की, पैसे से मदद की, बहुत सारी चीजों से मदद की, जिसकी वजह से अभी भी रूस यूक्रेन की लड़ाई चल रही है। और कहीं ना कहीं रूस को इतना ज्यादा क्षति, इतना ज्यादा हानि नहीं पहुंचता अगर दुनिया के इन देशों ने मदद नहीं की होती तो। वैसे ही ताइवान की स्थिति है, ताइवान को अभी अगर मदद मिल जाती है दुनिया भर के देशों से तो होगा ये कि ताइवान मजबूत स्थिति में आ जाएगा और ताइवान वो हाल कर देगा जो हाल रूस का हुआ, मतलब क्षति हुई, हानि हुई। भले रूस जैसे जायंट से यूक्रेन नहीं सकेगा या चीन जैसे जायंट से ताइवान नहीं सकेगा, लेकिन चीन और रूस दोनों आर्थिक तौर पर कमजोर होंगे, ये चीज तो साफ-साफ दिख रही है। तो ऐसे में जहां दिखा कि रूस यूक्रेन के लिए दुनिया भर के देश आ रहे हैं, पर क्या ताइवान के इस बुलावे पर दुनिया भर के देश आएंगे? बड़े-बड़े देश तो वो हैं जो चीन की वन China पॉलिसी का समर्थन कर रहे हैं। मात्र पंद्रह देश हैं दुनिया में जो ताइवान को सपोर्ट करते हैं और ताइवान को एक देश के रूप में मानते हैं। रह गई लोकतंत्र पर भारत को पाठ पढ़ाने वाले देश, क्या वो देश अब करेंगे ताइवान की मदद? अमेरिका की बात करें, अमेरिका ने ये कहा है कि अगर फिलीपींस पर हमला हुआ, दक्षिण चीन सागर में ये हमला होता है और बढ़ता है, फिलीपींस पर हमला होता है, तो फिर हम रक्षा करेंगे फिलीपींस की। क्यों? क्योंकि फिलीपींस में तैनात है मिसाइलें और एक बेस है अमेरिका का। वैसे आपको क्या लगता है, क्या अमेरिका ताइवान का साथ देने के लिए आएगा या नहीं? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।